हेलो बच्चों, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन की सीरीज में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। 29 अप्रैल के पेपर को ध्यान में रखते हुए हमने सीरीज स्टार्ट की है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस की सीरीज, जहां पे मैं रोज एक वीडियो डिलीवर करूंगा, आपके सामने लेके आऊंगा। आप ही के क्वेश्चंस होंगे जो आप टेलीग्राम ग्रुप में भेजते हो। आपको तो पता ही है ना, हमने एक टेलीग्राम ग्रुप बनाया है जहां पे आप ज्वाइन करके अपने डाउट्स पूछ सकते हो, ढेर सारी क्वेश्चंस का डिस्कशन कर सकते हो आप। तो ग्रुप का लिंक जो है वो डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, जरूर से ज्वाइन करो, वहां से आपकी प्रैक्टिस अच्छी होगी। बाकी ये है हमारा सेकंड वीडियो जो कि हमारा 29 अप्रैल को पेपर होने वाला है, उसको टारगेट करके अपन लेके आ रहे हैं ये वीडियो। एंड बहुत ही अच्छे से शॉर्ट ट्रिक के साथ मैं समझाता हूं उसमें कि कैसे हर एक क्वेश्चन को आपको टैकल करना है, हर एक क्वेश्चन को कैसे आपको सॉल्व करना है। ठीक है, स्टार्ट करते हैं। जो बच्चे पहली बार आए हैं उनको मैं बता दूं कि हमारा अर्जुन बैच है, नवोदय विद्यालय 2023 की तैयारी करवा रहा है। And if you are preparing for Navodaya Vidyalaya entrance examination 2024, then you can join our Alpha batch, Navodaya Alpha batch है। Uh, इसमें आप नवोदय विद्यालय 2024 के लिए प्रिपेयर कर सकते हैं। And if you are preparing for Sainik School entrance examination 2024, you can join our batch Sainik Alpha. इन सारे बैचेस में आपको वीडियो लेक्चर्स मिलेंगे, डीपीपीज मिलेंगे, यानी कि daily practice problem, exercise material, Telegram group आपको डेडिकेटेड मिलेगा एंड चैप्टर वाइज टेस्ट आपको मिलेगा, ताकि एक चैप्टर जब कंप्लीट होता है तो आप देख पाओ कि कितनी आपने इंप्रूवमेंट की है एंड आपका क्या स्कोर रहा है, आपके सामने जो और बच्चे हैं उनका क्या स्कोर रहा है, वेयर you stand. ठीक है, तो ये सारी एनालिसिस आपको इसके अंदर मिल जाएंगी। ठीक है, इसके अलावा अगर आप 2023 के लिए तैयारी कर रहे हैं तो नवोदय विद्यालय के मॉक टेस्ट हमारे पास है, मॉडल पेपर की सीरीज विद वीडियो सॉल्यूशन, ये आपको द्रोण स्कूल के ऐप के अंदर मिल जाएगा। तो द्रोण स्कूल का ऐप का आप इंस्टॉल करो प्ले स्टोर से जाकर के एंड ये सारे सीरीज में एनरोल करके अपनी प्रिपरेशन को बेहतरीन बनाओ। चलो, so let's start with the session. सबसे पहला क्वेश्चन देखो, आप ही लोगों बच्चों में से एक आध क्वेश्चन जिसने भेजा है, ये देखो, एक संख्या है, लिखा हुआ बेटा, एक संख्या है जिस उसके बारे में तीन कंडीशन दी हुई हैं। पहला कंडीशन ये है, दूसरा कंडीशन और तीसरा कंडीशन। कह रहा भाई एक संख्या ऐसी है जिसका मान 50 से कम है, यानी the value of the number is less than 50, जो 7 का गुणज है, गुणक या गुणज एक ही बात है, यानी कि मल्टीपल ऑफ 7 है ये। ठीक है, तीसरा कंडीशन है इसके तीन घटक है। तीन घटक मतलब बेटा, घटक मतलब उसके तीन टुकड़े हैं, है ना, उसके तीन टुकड़े हैं। तो अब वह संख्या कौन सी है आपसे पूछ रहा है, यानी तीन घटक मतलब तीन गुणनखंड हैं, फैक्टर्स हैं तीन। ठीक है, यहां पे ये अलग अलग नाम दिया हुआ है तो इसमें आप कंफ्यूज मत होना बेटा। गुणक का मतलब क्या हो गया, गुणक का मतलब हो गया गुणज, यानी कि मल्टीपल, मल्टीपल हो गया। और घटक का मतलब ये हो गया, घटक का मतलब हो गया गुणनखंड, गुणनखंड यानी कि फैक्टर्स हो गया। ठीक बात है जी। घटक का मतलब गुणनखंड हो गया एंड गुणक का मतलब गुणज यानी कि मल्टीपल्स हो गया। कह रहा है वो संख्या कौन सी है। सबसे पहले देखो 50 से कम पहला कंडीशन है, तो ये तो 14 है, ये तो हो नहीं सकता, सॉरी ये हो सकता है। ये 70 जो है ये 50 से ज्यादा है, यानी भाई ये नहीं हो सकता, है ना। ये 50 से ज्यादा है तो ये भैया हमारे कंडीशन से बाहर है, तो ये नहीं हो सकता। 42 हो सकता है, 14 हो सकता है, 49 हो सकता है। अगर मैं 14 को लिखूं तो मैं लिखूंगा टू इंटू सेवन, अगर मैं 49 को लिखूं तो मैं लिखूंगा सेवन इंटू सेवन, अगर मैं 42 को लिखूं बेटा 42 को, तो मैं क्या लिखूंगा दो गुणे तीन, दो तिहाई छह सते बयालीस। हमसे क्या कहा गया है, हमसे कहा गया है कि भाई साहब तीन घटक हैं और सात का गुणज भी है, तो सात के गुणज तो सारे हैं। कैसे हमें पता? क्योंकि इसमें भी सात आ रहा है, इसमें भी सात आ रहा है, इसमें भी सात आ रहा है। तो जो ये तीनों संख्या है ना 14, 49 एंड 42, ये सारे ही सात के गुणज हैं। लेकिन आप देखो कि इन सभी में इसमें दो घटक हैं, घटक का मतलब वही फैक्टर्स, इसमें बेटा दो फैक्टर्स आ रहे हैं, है ना, ये पहला और ये दूसरा। इसमें भी दो ही फैक्टर्स आ रहे हैं, ये पहला और ये दूसरा। इसमें देखो आप कि इसमें जो है तीन फैक्टर्स आ रहे हैं, सही बात है जी, इसमें तीन फैक्टर्स आ रहे हैं। कहने का मतलब यह हुआ कि यही हमारा करेक्ट आंसर है, that is 42, जिसमें तीन फैक्टर्स आ रहे हैं, ये 50 से कम भी है और इस ये सात का जो है गुणन, सात का मल्टीपल भी है, ठीक है, सात का मल्टीपल भी है। चलो बढ़ते हैं अगले सवाल पे। ये देखो the next question is your on screen. क्या कह रहा है, वर्क एंड टाइम का क्वेश्चन है, आसान सा सवाल है बेटा, आप सभी कर सकते हो। वर्क एंड टाइम का देखो आपसे ये कह रहा है कि आठ पुरुष अथवा दस औरतें अथवा सोलह लड़के एक दिन में एक हजार चौबीस रुपए कमा सकते हैं, तो छह पुरुष, पांच औरतें और चार लड़के कितने दिनों में सात सौ अड़सठ रुपए कमाएंगे। अब यहां पे अथवा लिखा हुआ है, मतलब और, और का मतलब कि या तो पुरुष काम करेंगे, या तो महिलाएं काम करेंगी, या तो बच्चे काम करेंगे, तीनों साथ में नहीं करेंगे जी, ठीक है। या तो पुरुष काम करेंगे, या तो औरतें काम करेंगी, या तो लड़के काम करेंगे, तीनों साथ में काम नहीं करेंगे, तीनों अलग-अलग काम करेंगे अगर करेंगे तो, ठीक है। अच्छा तो देखो बेटा ये कह रहा है कि आठ पुरुष, दस औरतें और सोलह लड़के। अगर मैं ये कहता हूं कि आठ आदमी काम करें तब भी वो कमाएंगे एक हजार चौबीस रुपए, दस औरतें काम करें, टेन वुमेन अगर काम करें तब भी वो इतने ही रुपए की कमाई करेंगी, और सोलह अगर लड़के यानी कि बॉयज काम करें तब भी वो एक हजार चौबीस रुपए ही कमाएंगे।
यानी मैं कह सकता हूं कि आठ औरतें बराबर हैं दस, आठ आदमी बराबर हैं दस औरतों के, और दस औरतें बराबर हैं सोलह लड़कों के, है ना। तो सबको मैं बराबर कर सकता हूं। यहां से बोलो बेटा, मैं लिख सकता हूं कि भाई आठ आदमी यानी कि पुरुष बराबर दस औरत और बराबर सोलह लड़के। क्या मेरी बात सही है बोलना? इन तीनों को मैंने बराबर कर दिया। क्यों बेटा? क्योंकि ये तीनों अगर अलग अलग काम करेंगे तो एक हजार चौबीस रुपए कमाएंगे, ठीक है। अब आपसे क्या कह रहा है, छह पुरुष, हमें ऐसे क्वेश्चन में करना क्या होता है ना, इन सभी को किसी एक यूनिट में बदल लो, किसी भी, चाहे आप पुरुषों से पुरुषों के यूनिट में बदल लो, चाहे आप औरतों में बदल लो, चाहे आप लड़कों में बदल लो, ठीक है। आप यहां पे देखो बेटा कि अगर मैं आठ पुरुष देखता हूं तो ये सोलह लड़के के बराबर हैं और दस औरतें भी सोलह लड़के के बराबर हैं। तो इन सभी को अगर मैं औरतों लड़कों में बदल लूं तो क्या मैं बदल सकता हूं? आठ पुरुष इसके दुगुने लड़के मतलब सोलह लड़के। तो अगर मेरे पास छह पुरुष हैं, इनको मैं लड़कों में बदलना चाहता हूं तो ये छह पुरुष कितने हो जाएंगे? सिक्स का टू टाइम्स, यानी कि ये बारह लड़कों के बराबर हो जाएंगे। कौन बेटा? ये छह पुरुष। ये छह पुरुष बारह लड़कों के बराबर हो गए। अच्छा जी ठीक है। दस औरतें सोलह लड़के के बराबर हैं। ध्यान से समझना, अगर दस औरत जो है, दस औरतें ये बराबर हैं सोलह लड़कों के बराबर हैं, ठीक है। तो एक औरत बराबर कितने लड़कों के होगी बोलो? एक औरत कितने लड़के के बराबर काम करेगी? सोलह और बटा दस, ये दस नीचे आ जाएगा, सोलह बटे दस लड़कों के बराबर काम करेगी एक औरत। हमें कितनी औरतों को कन्वर्ट करना है? पांच औरतें हैं, तो पांच औरत कितने लड़कों के बराबर काम करेगी? पांच औरत जो है बेटा, पांच औरत ये सोलह बटा दस और गुणे पांच, यानी यहां से मैं काट दूं, देखो ध्यान से, पांच दूनी दस और दो बटे सोलह, यानी कि एट बॉयज यानी आठ लड़कों के बराबर काम करेगी पांच औरतें। अब हमने क्या किया, आदमी को भी लड़कों के यूनिट में बदल लिया, यानी कि लड़कों के बराबरी में कर दिया, और औरतों को भी लड़कों के बराबरी में कर दिया। अब हमारे पास सिर्फ एक यूनिट आ गई, क्या? लड़कों वाली यूनिट। जैसे देखो हमको कितने क्या क्या चाहिए था, हमको डेटा क्या क्या चाहिए था, छह पुरुष पांच औरतें चार लड़के। तो छह पुरुष, छह पुरुष पांच औरतें और चार लड़के, यही तो डेटा चाहिए ना। छह पुरुष को भाई अगर मैंने लड़कों में बदला तो बारह लड़के आ गए, ठीक है, इसको लिख दो ट्वेल्व बॉयज।
ट्वेल्व बॉयज प्लस पांच औरतों को अगर मैंने लड़कों में बदला तो अभी मैंने देखा पांच औरतें आठ लड़कों के बराबर काम करेंगी, यानी कि पांच औरतों को मैं अगर लिखना चाहूं लड़कों के रूप में तो एट बॉयज आ जाएंगे। चार लड़के तो भैया चार लड़के तो लड़के हैं ही हमारे पास, ठीक है। इन तीनों का जब हम आपस में जोड़ेंगे यानी कि बारह बॉयज, आठ बॉयज प्लस चार बॉयज, सब मिला करके कितने हो रहे हैं बोलो बेटा? ये सब मिला करके बारह आठ बीस चार चौबीस, यानी कि चौबीस बॉयज टोटल मिला करके हो रहे हैं, ठीक है। तो टोटल बॉयज मिला करके हो रहे हैं चौबीस। अब देखो बिल्कुल शुरुआत में चलते हैं, क्वेश्चन की स्टार्टिंग में बिल्कुल चलो। क्वेश्चन की स्टार्टिंग में क्या कह रहा था कि सोलह लड़के एक दिन में कमाते हैं एक हजार चौबीस, ठीक है। तो आपसे ये पूछ रहा है सिंपल कि चौबीस लड़के एक दिन में कितना कमाएंगे। अगर सोलह लड़के एक दिन में कमाते हैं एक हजार चौबीस, तो चौबीस लड़के कितना कमाएंगे। देखो सिंपल वर्क एंड टाइम का क्वेश्चन है तो फॉर्मूला वही लगा दो बेटा, M one D one is equal to M two D two. पहले कितने लड़के थे भैया? पहले सोलह लड़के थे। एक दिन में कितना कमाते थे या फिर काम कितना करते थे, बात वही है, तो कितना कमाते थे एक हजार चौबीस is equal to M two D two. नहीं बेटा ये ऐसे नहीं लगेगा, चूंकि देखो ऐसे सिंपल लगाओ ना, सोलह लड़के हैं तो एक दिन में ये कमाते हैं एक हजार चौबीस, ठीक है। अभी हमारे पास चौबीस लड़के हैं, ट्वेंटी फोर बॉयज हैं, तो वो एक दिन में कमाएंगे सोलह का इसमें भाग दे दो एक हजार चौबीस बटा सोलह और चौबीस से आप गुणा कर दो इसमें, क्योंकि चौबीस लड़के आ गए तो चौबीस से मल्टीप्लाई कर दो। यू, मैंने आपको एक एक नियम पढ़ाया था जहां पे ये कहा था कि भाई सोलह लड़के एक हजार चौबीस कमाते हैं तो एक लड़का कितना कमाएगा, एक हजार चौबीस बटे सोलह कमाएगा, ठीक है। और चौबीस लड़के कितने कमाएंगे, इंटू ट्वेंटी फोर कर दो, मल्टीप्लाइड बाई ट्वेंटी फोर कर दो, ठीक है। यहां से देखो, यहां से मैं बहुत सी सिंपली काट सकता हूं इसको, आठ दूना सोलह, आठ त्रिका चौबीस, दो से काटा भाई दो पंजे दस, पांच सौ बारह आ गया। पांच सौ बारह गुणे तीन बेटा, तीन दूना छह, तीन इक्यावन तीन, तीन पंजे पंद्रह, यानी कि पंद्रह सौ छत्तीस हमारा आंसर आ गया। क्या हमारा आंसर आ गया बोलना बेटा, पंद्रह सौ छत्तीस, गॉट it. तो पंद्रह सौ, एक मिनट, लेकिन हमने गलत कर दिया यार बेटा, हमसे ये नहीं पूछा था कि एक दिन में कितने कमाएंगे, हमसे ये पूछा था कि सात सौ अड़सठ रुपए कमाना है और कितना दिन लगाएंगे, कितने दिन लगाएंगे। ठीक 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 ठीक, हमने ये निकाल लिया कि एक दिन में कितना कमाएंगे, कोई दिक्कत नहीं है, सात सौ अड़सठ रुपए कमाना है। तो एक काम करो बेटा, सोलह लड़के थे, एक हजार चौबीस कमा रहे ना, तो सात सौ अड़सठ अगर उन्हें कमाना है तो बहुत सिंपल सी बात है, एक हज़ार चौबीस कमाते हैं। आ, अच्छा सुनो, नहीं यहां से भी निकल सकता है हमारा। जैसे हमने ये कहा ना कि पंद्रह सौ छत्तीस रुपये एक दिन में कमाएंगे, ये आंसर नहीं है। ये सबसे पहला हमारा आंसर आया है कि एक दिन में जो है, एक दिन में ये पंद्रह सौ छत्तीस रुपए कमाएंगे। ये वन डे की बात है, चौबीस लड़के वन डे में एक दिन में पंद्रह सौ छत्तीस रुपए कमाएंगे। तो यहां से आप ऐसे भी लिख सकते हो कि पंद्रह सौ छत्तीस रुपए कमाते हैं एक दिन में, ठीक है। तो एक रुपए पंद्रह सौ छत्तीस रुपए कमाते हैं एक दिन में, तो एक रुपए कमाएंगे एक बटा पंद्रह सौ छत्तीस दिन में। और हमें कितने रुपए कमवाने हैं भाई? हमें कमवाने हैं सात सौ अड़सठ रुपए, ठीक है। तो सात सौ अड़सठ रुपए अगर कमाना है तो सात सौ अड़सठ रुपए कमाएंगे कितने दिन में? एक बटा पंद्रह सौ छत्तीस और गुणे सात सौ अड़सठ। ये क्या कट रहा है? बिल्कुल कट जाएगा, छह दूना बारह, आठ दूना सोलह, हाँ जी दो बार में कट जाएगा। तो ये दो बार में कट गया, यानी कि एक बटा दो दिन हमारा करेक्ट आंसर आ जाएगा। ये आंसर होगा। बात समझना बेटा, हमने पहले क्या निकाला कि 24 लड़के एक दिन में कितना कमाएंगे, निकाल लिया सिंपल इस तरीके से कि 24 लड़के एक दिन में कितना कमाएंगे, ये हमने निकाल लिया कि 1536 कमाएंगे। अब हमको 1536 की जरूरत नहीं है, हमको जरूरत किसकी है? सात सौ अड़सठ रुपए की जरूरत है। तो फिर हमने यूनिटरी मेथड का यूज किया एंड निकाल लिया कि सात सौ अड़सठ रुपए कितने दिन में वो कमाएंगे, ठीक है। चलो I think ये चीजें आपको समझ में आ रही होंगी। हम बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे बेटा। ये देखो अगला सवाल, ये प्रशांत आर्या ने भेजा था ये क्वेश्चन। ऐसे ही आप भी क्वेश्चन भेजा करो टेलीग्राम ग्रुप में, जो भी अच्छा लगेगा मुझे मैं वो क्वेश्चन जरूर से लूंगा। यहाँ पे कह रहा है कि एक एकड़ में गेहूं की उपज 580 किलोग्राम है, तो एक हेक्टेयर में कितना टन गेहूं का उत्पादन होगा? एक एकड़ में गेहूं की उपज है 580 किलोग्राम। देखो, और आपसे पूछ रहा है एक हेक्टेयर में कितने टन गेहूं का उत्पादन होगा। यहां पे दो चीजें हमें समझनी जरूरी हैं कि एक टन में कितना किलोग्राम होता है और हे एक हेक्टेयर में कितना एकड़ होता है। तो अगर मैं एक हेक्टेयर लिखूं, एक हेक्टेयर की बात करता हूं, एक हेक्टेयर, तो ये बराबर हो जाएगा 2.47, ठीक है, 2.471 होता है एक्चुअली, लेकिन 1 ना भी लिखो तब भी चलेगा एकड़। एक हेक्टेयर बराबर 2.471 एकड़, इसको याद कर लेना। और एक और चीज बेटा, एक टन बराबर, एक टन बराबर 1000 किलोग्राम। इन दोनों डेटा को आप याद कर लेना, ये बहुत जरूरी डेटा है, ठीक है। इन दोनों डेटा को याद करके आओगे। बोलो बेटा, कमेंट सेक्शन में लिखना तुम मुझे कि मैंने याद कर लिया है। कम से कम इन दोनों चीजों को लिखो कि एक हेक्टेयर बराबर कितना एकड़ होता है और एक टन बराबर कितना किलो होता है, ठीक है।
चलो, कह रहा है कि एक एकड़ में गेहूं की उपज इतनी होती है तो एक हेक्टेयर में कितना होगा? एक हेक्टेयर यानी आपसे ये पूछना चाह रहा है ये कि 2.471 एकड़ में एकड़ में गेहूं की उत्पादन कितनी होगी, तो इंटू आप 580 किलो कर दो, तो इसको जब आप गुणा करोगे तो कितना आएगा भाई, ये हो जाएगा 20, ये 24.71 into five eight, this will be equal to कितना होगा, आठ एक कम आठ हो गया, आठ सते छप्पन, पाँच आठ चौके बत्तीस, बत्तीस और पाँच सैंतीस, तीन आठ दूना सोलह, तीन उन्नीस, पाँच एक कम पाँच, पाँच सते पैंतीस, तीन पाँच चौके बीस, तीन तेईस, दो और पाँच दूना दस, दो बारह, ये हो गया एट, छः पाँच ग्यारह को एक हासिल एक, सात पाँच बारह, एक तेरह को तीन हासिल एक, नौ तीन बारह, एक तेरह को तीन हासिल एक, दो एक तीन एक चार एंड वन, तो दो अंक के बाद दशमलव लगा दो, यानी कि ये देखो ये इतना किलो आ रहा है, लेकिन हमारे आंसर में भैया किलो कहीं नहीं है, ये इतना किलोग्राम आ रहा है। और ध्यान रखना, अगर आपके आंसर में ये होता भी ना तब भी टिक नहीं करना है। क्यों? आपसे पूछा है कि कितना टन गेहूं का उत्पादन होगा, यानी कि आपको आंसर टन में देना है, आपको आंसर टन में देना है। अब ये चीज किलोग्राम में है, इसको मैं बड़े यूनिट में बदलना चाहता हूं, तो जब भी मैं छोटे से बड़े यूनिट में बदलता हूं तो मुझे भाग देना पड़ता है, समझ रहे हो? और जब भी बड़े से छोटे यूनिट में बदलते हैं तो गुणा करना पड़ता है। क्यों? जैसे मान लो एक ईंट का टुकड़ा है, उसको तुम तोड़ना चाहते हो, तो एक को मल्टीपल, तो बड़े टुकड़े से छोटे छोटे टुकड़ों में बदल रहा है ना, यानी जब हम छोटे टुकड़े में बदल रहे हैं तो हम गुणा करते हैं ताकि वो चीजों की संख्या बढ़ जाए, ठीक है, और गुणा से ही बढ़ता है, भाग से तो कम होता है। जैसे चार में दो का भाग दोगे तो दो आएगा, कम हो गया। चार में दो का गुणा करोगे तो आठ हो जाएगा, यानी कि चार था आठ हो गया, मतलब ज्यादा हो रहा है, ठीक है। वही बात है बेटा कि इसको छोटे यूनिट को आपको बड़े यूनिट में बदलना है। कहने का मतलब यह है कि आपको अगर किलोग्राम को टन में बदलना है तो एक हजार से भाग देना पड़ेगा, एक हजार से डिवीजन करना पड़ेगा या फिर भाग देना पड़ेगा। अगर आपको बेटा टन को किलोग्राम में बदलना है तो आपको एक हजार से गुणा करना पड़ेगा, एक हजार से आपको गुणा करना पड़ेगा, ठीक है। ये चीज याद रखना, ये दो चीजें याद रखो। अब देखो इसको अगर मुझे टन में बदलना है तो एक हजार से भाग दे दो बेटा, one four three three point one eight and divided by one thousand. तो ध्यान से देखो, हमने शॉर्ट ट्रिक आपको बताई थी कि जब भी तीन जीरो से भाग दोगे तो तीन दशमलव इधर खिसक जाएगा, तो one point four three three one eight आ जाएगा, one point four three three one eight. कुल मिला के भाई ये वाला आंसर सबसे करीब है, तो ये हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर फोर, ठीक है।
समझ में आ रही है बात? चलिए अब बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे, और इसी तरह के सवाल कराऊंगा, ध्यान से पूरी वीडियो देखना आपको, आपको ध्यान से पूरी वीडियो देखना है बेटा, बिल्कुल वीडियो छोड़ करके नहीं जाना है। ये जरा देखना, एक मिनट रुक जाओ, कौन सा सवाल मैं कराऊं? अच्छा हाँ, ये वाला एक सवाल मैं होमवर्क में आपको देता हूं, ये वाला सवाल, इसको मैं कल कराऊंगा, ठीक है। ये बहुत अच्छा क्वेश्चन है, किसी एक बच्चे ने भेजा है। मैं हिंट इसमें आपको दे दे रहा हूं, थोड़ा सा हिंट, मैं इसमें थोड़ा सा हिंट दे दे रहा हूं कि किसी एक को, किसी एक विक्रय मूल्य को, नहीं क्रय मूल्य को, यानी कि किसी एक सीपी को एक्स मान लो, किसी एक सीपी को एक्स मान लो, है ना। ये मैं हिंट दे दिया मैंने इसमें। इसका तुम्हें अच्छे से आंसर लिखना है, डिटेल सॉल्यूशन लिखना है, ग्रुप में भी डाल सकते हो तुम, जो अपना Telegram group है, और इसमें भी कमेंट सेक्शन में भी लिख सकते हो। तो ध्यान से ये आंसर आपको देना है अच्छे से लिख करके, ठीक है। मैंने हिंट आपको दे दिया बेटा, ये चीज होमवर्क आपका रहेगा और इसको मैं कल सॉल्व करवाऊंगा, कल के वीडियो में इसको सॉल्व करेंगे हम लोग। चलो अभी ये देखो भाई, ये जो है ये क्वेश्चन जरा करते हैं। सुनो, आसान सा क्वेश्चन है बेटा, ये वर्गीकरण का क्वेश्चन आ गया आपका, वर्गीकरण का क्वेश्चन यानी कि ऑड मैन आउट का क्वेश्चन, ऑड मैन आउट का क्वेश्चन। देखो इसमें बड़ी सिंपल सी बात है, बहुत सारे बच्चे ऑप्शन नंबर वन पे टिक करेंगे, क्यों? क्योंकि ये एक कर्व है जबकि बाकी सारे लाइंस हैं यानी कि रेखाएं हैं। लेकिन बेटा ये गलत है, लॉजिक ये सही नहीं होगा। इससे अच्छा लॉजिक जो आप इसमें लगा सकते हो वो ये है कि यहां पे आप देखोगे तो ये जो दोनों आकृतियां एक दूसरे को क्रॉस कर रही हैं वो इक्वल है, यानी कि वो बराबर हैं दोनों, है ना। यहां भी ये जो दोनों आकृतियां एक दूसरे को क्रॉस कर रही हैं वो बराबर हैं, यानी कि इक्वल हैं दोनों। यहां भी ये दोनों आकृतियां एक दूसरे को जो क्रॉस कर रही हैं वो इक्वल हैं, बराबर हैं। लेकिन जब यहां तुम देखोगे ऑप्शन नंबर थ्री में तो ये आकृति तो भाई बड़ी है, लेकिन ये वाली आकृति मास्टर छोटी आकृति, ये छोटी आकृति है, ये छोटी आकृति है, ठीक है। ये बड़ी और ये छोटी, ये बड़ी ये छोटी। तो बाकी तीन ऑप्शन में, ऑप्शन वन टू एंड फोर में दोनों फिगर्स कैसे हैं, दोनों एक बराबर है, बराबर है, इक्वल है। लेकिन ऑप्शन नंबर बी में अगर हम देखें, सॉरी ऑप्शन नंबर सी में, यानी कि तीसरे ऑप्शन में, तो एक फिगर बड़ा और दूसरा फिगर छोटा है, यानी कि ये सबसे डिफरेंट है, है ना। So this will be the correct answer. चलो आगे चलते हैं अगले सवाल पे। ये देखो, इसमें इस समीकरण में क्वेश्चन मार्क का मान बताना है आपको। ये दिख तो रहा है आपको स्क्रीन पे अच्छे से, गुड, चलो ठीक है। ये हमारे उसका क्वेश्चन है ना, I think ये डीपीपी का क्वेश्चन है। चलो तो ये 3250 is equal to question mark into 79 plus 11। देखो बेटा बहुत सिंपल सवाल है, ये जो प्लस 11 है इधर आकर के माइनस इलेवन हो जाएगा, तो 3250 minus eleven is equal to question mark into 79। तो माइनस इलेवन अगर आप करोगे तो थ्री टू, यहां मैं लिख देता हूं नीचे, 3239 is equal to question mark into 79। अब ये जो 79 है इधर, इसका इधर गुणा हो रहा है तो इधर आकर के इसका भाग हो जाएगा, ठीक है, बिल्कुल जी। तो 3239 and divided by 79 is equal to question mark, है ना। इससे अगर आप डिवाइड करो तो हो जाएगा डिवीजन बड़े आसानी से। ये सात चौके अट्ठाईस, नौ चौके छत्तीस, तो ये कितना हो गया, 16 हो गया, 316, चार बार में 316 और सात सेवेंटी नाइन, सात छह तेरह, ठीक है, तो 1 हो गया 41। तो क्वेश्चन मार्क की वैल्यू हो गई 41। हमने सिंपल डिवीजन कर दिया, इसका इसमें भाग दे दिया and we got the answer, ठीक है, इसका इसमें भाग दे दिया, यानी कि क्वेश्चन मार्क की वैल्यू हो गई 41। ये हमारा करेक्ट आंसर हो गया, ऑप्शन नंबर बी। चलो बेटा समझ में आ रही है बातें, अगले क्वेश्चन में चलते हैं। ये देखो नेक्स्ट क्वेश्चन, ये रहा हमारा अगला सवाल, हमारा प्यारा प्यारा अगला सवाल। बताइए बेटा, चलो ये कह रहा है आपसे कि चीनी का वर्तमान मूल्य 10 रुपए प्रति किलो है। पहले चीनी के मूल्य में 10% की कमी, अ, 10% की वृद्धि हो जाती है तथा फिर 20% घट जाती है, तो चीनी के मूल्य में कितने परसेंट की कमी होती है? सिद्धांश, सिद्धार्थ मौर्य का क्वेश्चन है, ऐसे ही आपका भी नाम लूंगा अगर आप भी क्वेश्चन भेजोगे, अच्छे क्वेश्चन, ठीक है, ग्रुप आपके लिए है। चीनी का वर्तमान मूल्य 10 रुपया प्रति किलो है। पहले चीनी, चीनी के मूल्य में 10% की वृद्धि कर दी जाती है। भाई अभी 10% की, देखो अभी सुनो, अभी चीनी का मूल्य वर्तमान यानी कि प्रेजेंट प्राइस जो है, करंट प्राइस या फिर प्रेजेंट प्राइस, अभी का जो मूल्य है वो 10 रुपया प्रति किलोग्राम है। इसमें 10% की हमने वृद्धि कर दी, यानी 10 में 10% बढ़ा दिया, तो भाई 10% का, 10 का 10% कितना होगा, एक होगा, है ना। सिंपल सी बात है, जब भी आ, अच्छा, जब भी आप किसी का 10% निकालो, जैसे 216 का 10% निकालना है तो दशमलव एक यहां लगा दो, यानी कि 21.6। 2160 का 10% निकालना है तो यहां से दशमलव हटा करके यहां लगा दो, यानी कि 216, ठीक है। 10% निकालना सिंपल है, एक डेसिमल पॉइंट को इधर की तरफ खिसका दो, दशमलव आपका, मतलब 10% निकल जाएगा वेरी इजीली, ठीक है। चलो ये हो गया।
अब यहाँ पे देखो प्रेजेंट प्राइस हमारा दस रुपया प्रति किलो है, इसमें दस परसेंट की वृद्धि कर दी, यानी कि प्लस दस परसेंट बढ़ा दिया, यानी कि दस परसेंट का मान कितना हो गया, यहाँ से निकालोगे भी तो दस का दस परसेंट तो दस गुणे दस बटे सौ, तो डबल जीरो से डबल जीरो कट गया, वन बचा, तो एक की वृद्धि कर दी हमने, तो दस प्लस एक मिला करके ग्यारह हो गया अभी प्राइस। फिर कह रहा है आपसे कि वृद्धि करने के बाद फिर बीस परसेंट वापस से घटा दे रहे हैं, हमने दस परसेंट बढ़ाया प्रेजेंट प्राइस से, फिर वापस जब प्राइस बढ़ गई उसको वापस से बीस परसेंट कम कर रहे हैं, वापस से बीस परसेंट घटा रहे हैं। ठीक है, तो अगर मैं इसको कहूं कि भाई ग्यारह हो गया है, अभी ग्यारह, ग्यारह का बीस परसेंट मैं निकालूं, ग्यारह का बीस परसेंट तो ये हो जाएगा ग्यारह गुणे बीस बटा सौ, यानी कि बीस पंजे सौ, पांच दुना दस और पा, आ, कितना हो गया, पांच दुना दस, पांच दुना दस, टू पॉइंट टू हो गया बीस परसेंट। ठीक है, तो 2.2 रुपीस हम घटा दे रहे हैं। प्राइस पहले 10 था, 10 से 10 परसेंट बढ़ाया 11 पहुंचा, 11 में से हम घटा देंगे 2.2 घटा देंगे, यानी कि 8.8 हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। नहीं, 8.8 अभी प्राइस आ गया। ठीक है, ध्यान से देखो, यानी जो ये 8.8 है ये हमारा फाइनल प्राइस है, ये हमारा फाइनल प्राइस है। देखो बेटा ये फाइनल प्राइस है, और एकदम स्टार्टिंग में शुरू में प्राइस कितना था, दस रुपया प्रति किलोग्राम, और अभी प्राइस कितना है, 8.8 रुपीस प्रति किलोग्राम। तो 10 से प्राइस घटकर आ गई 8.1, यानी कितने की कमी आई है बताओ तो यहां से जरा, यहां पे कमी आई है 1.2 रुपीस की कमी आई है। ठीक है, एक दशमलव दो रुपए की कमी आई है। और चूंकि ये कमी 10 के ऊपर आई है तो एक दशमलव दस को आप क्या करो बेटा, 1.2 को ऊपर रखो, 10 के ऊपर कमी आई है तो 10 को नीचे रख करके 100 से गुणा कर दो, तो परसेंटेज आपका निकल आएगा ये 10, यानी कि 12% की कमी आ गई है, 12% की कमी आ गई है, यही हमारा आंसर आ गया। ठीक है जी, एक दशमलव दो रुपए की कमी आई है, कितने के ऊपर, 10 के ऊपर, तो 1.2 अपॉन 10 एंड इन टू हंड्रेड आप कर दोगे तो आपका आंसर आ जाएगा कि एक दस बारह परसेंट की कमी आई है। ठीक है जी, एक मिनट रुकना, यहां पे तो आंसर ही नहीं है जी, देखते हैं कहीं हमने गलती की क्या। वर्तमान मूल्य दस रुपया प्रति किलो है, पहले चीनी के मूल्य में दस परसेंट की वृद्धि हो जाती है, तो यानी कि दस परसेंट की वृद्धि हुई तो ग्यारह रुपये हो गया, फिर बीस परसेंट घट जाती है तो बीस परसेंट घट जाती है तो ग्यारह दूना बाईस, टू पॉइंट टू की कमी आ गई, तो टू पॉइंट टू की कमी आ गई तो ग्यारह और माइनस टू पॉइंट टू, आठ दो दस, आठ दो दस, ठीक है, तो एट पॉइंट एट आ गया। तो चीनी के मूल्य में कितने परसेंट की, बेटा सही हमने किया है, है ना, ऑप्शंस गलती हैं, हमने सही किया है कि 8.8, ये 11 से घट करके 8.8 हो गया, यानी आप देखो, नहीं नहीं 2.2 आया है क्या हमें, हम्म, नहीं ठीक तो है बेटा, बिल्कुल सही है, आठ एक नौ और आठ दो दस, तो ठीक है, 1.2 रुपीस की कमी आई है, यानी कि 12% की कमी आई है। हमारा करेक्ट आंसर 12 होगा, इनमें से कोई सा भी सही नहीं है। चलो आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। अगला क्वेश्चन ये वाला हो गया, आ, रुक जाओ, अच्छा ये हो गया, ये वाला करते हैं। एक आयत जिसका परिमाप 64 मीटर है का अधिकतम क्षेत्रफल कितना हो सकता है? चलो भैया ये भी होमवर्क ले लो। आपसे हमने कहा था कि जब भी अधिकतम क्षेत्रफल की बात हो, जब भी अधिकतम क्षेत्रफल की बात हो तो भाई वो रेक्टेंगल नहीं है, वो क्या है? वो स्क्वायर है। रेक्टेंगल होता, कभी भी रेक्टेंगल का अधिकतम क्षेत्रफल नहीं होगा अगर परिमाप को कांस्टेंट रखें तो। परिमाप कांस्टेंट है। मान लो, देखो बेटा सुनो मेरी बात सुनो, मान लो ये हमने एक रेक्टेंगल बनाया जिसका परिमाप है 64, ये भी एक रेक्टेंगल बनाया कुछ ऐसा जिसका परिमाप है 64, ये भी एक रेक्टेंगल बनाया जिसका परिमाप है 64, और एक इस तरह का स्क्वायर मैंने बना दिया जिसका परिमाप है 64, ये स्क्वायर है, ध्यान रखना। तो जो एरिया होगा ना वो सबसे ज्यादा इस स्क्वायर का होगा, एरिया सबसे ज्यादा इस स्क्वायर का होगा। क्यों भाई? भाई इसका तो एकदम पतला सा हो जा रहा है ना, बिल्कुल सैंडविच तरह, तो ये ये बड़ा एरिया नहीं होगा। और ये दोनों एरिया भी चूंकि रेक्टेंगल है तो इससे बड़े तो नहीं होंगे अगर परिमाप कांस्टेंट है। अब भाई तुम परिमाप चेंज कर दो, यहाँ चौसठ है, यहाँ कुछ और कर दो, 104 कर दो, तो भाई वो तो बढ़ेगा ही एरिया। लेकिन अगर परिमाप कांस्टेंट है, हर एक केस में परिमाप को वही रखे, तो स्क्वायर का एरिया सबसे बड़ा होगा। और हम सभी जानते हैं बेटा कि एक स्क्वायर, स्क्वायर हमेशा, या फिर ऐसा लिख दो आप कि हर स्क्वायर, जैसे हर एक दोस्त कमीना होता है <laughs> वैसे ही हर एक स्क्वायर, हर एक स्क्वायर एक रेक्टेंगल होता है, हर एक स्क्वायर एक रेक्टेंगल होता ही होता है। लेकिन इसका उल्टा सही नहीं है, मतलब हर एक कमीना एक दोस्त नहीं हो सकता, यानी हर रेक्टेंगल एक स्क्वायर नहीं हो सकता है। हर स्क्वायर तो एक रेक्टेंगल हो सकता है, लेकिन हर रेक्टेंगल एक स्क्वायर नहीं होगा। तो आपसे कह रहा है कि जब भी आपसे कहे क्षेत्रफल अधिकतम हो तो आपको बेटा तुरंत ध्यान में लाना है कि ये तो हमारे स्क्वायर हैं भैया, यानी ये जो चौसठ मीटर परिमाप है ये स्क्वायर का परिमाप है, यानी ये वर्ग का परिमाप है। और जब वर्ग का परिमाप हमने बता दिया तो क्या आप वर्ग का क्षेत्रफल निकाल सकते हो आसानी से? चलो तो इसको निकालना होमवर्क आपका रहेगा। आधा क्वेश्चन तो आधा से क्या मैंने पूरा ही कर दिया, आधा से ज्यादा ही कर दिया, पूरा ही सॉल्व लगभग कर दिया है। इसका बताना होमवर्क और वो वाले क्वेश्चन का, वॉच वाले क्वेश्चन का आप लोग बताना, ठीक है। एक और क्वेश्चन करते हैं, उसके बाद इस वीडियो को एंड करते हैं बेटा। The last question, the last question क्या कह रहा है? निम्नलिखित आकृति में छायांकित भाग का मान ज्ञात कीजिए। सिंपल सवाल, सिंपल फ्रैक्शन का सवाल है हमारा। छायांकित भाग की भिन्न होगी, छायांकित भाग, इसमें कितने भाग हैं, टोटल कितने भाग हैं, एक दो तीन चार पांच छह सात आठ, तो टोटल है हमारे आठ, टोटल बराबर आठ। एंड शेडेड कितने हैं, यानी कि छायांकित कितने हैं, शेडेड मतलब कितने भाग छायांकित हैं, बोलो भाई छायांकित भाग कितने हैं। देखो यहां से ये एक, ये दो, ये तीन और ये चार, तो छायांकित भाग है हमारे चार, ठीक है भाई। Find the fractional value shaded, fraction value of shaded part in the above figure. इसमें आपको शेडेड पार्ट की फ्रैक्शनल वैल्यू यानी कि भिन्न में इसकी वैल्यू कितनी होगी वही निकालनी है। तो छायांकित भाग है चार और टोटल भाग है आठ, तो जो फ्रैक्शन आपका बनेगा यानी कि जो भिन्न आपका बनेगा, चार भाग कितने भाग में से, आठ भाग में से, तो चार बटे आठ, यानी इसको अगर आप काट दोगे भाई तो एक बटा दो हो जाएगा सिंपल, चार एक चार, चार दूनी आठ, तो वन बाई टू हमारा आंसर होगा। यानी इसमें आप देखो कहीं भी नहीं है, ये वन बाई फोर है, ठीक है, थ्री बाई एट है, थ्री बाई फोर है, तो इसमें से कोई भी सा भी आंसर सही नहीं है, तो ऑप्शन नंबर डी करेक्ट होगा, इनमें से कोई नहीं, नन ऑफ these. ठीक है, मजा आया बेटा? अगर सेशन में मजा आया कमेंट सेक्शन में लिखो कि गुरुजी मजा आ गया आज, ठीक है, सभी को लिखना है। एंड रोज डेली इस सेशन आपके लिए लेके आऊंगा, तो ज्वाइन जरूर किया करो आप लोग। और बेटा अगर आप बहुत ही सीरियस हो पढ़ाई को लेकर के अपने, तो ये 50 मॉडल के पेपर की सीरीज में जरूर से इनरोल करो, क्योंकि इसमें पीडीएफ आप डाउनलोड कर सकते हो, कंप्लीट सिलेबस का कवरेज है और वीडियो सॉल्यूशंस है। 50 के 50 वीडियो सॉल्यूशंस आपको इसके अंदर मिल रहे हैं, ऑलरेडी सारे रिकॉर्ड हो चुके हैं। इसमें ऐसा नहीं है कि आपको बाद में वीडियोस दिए जाएंगे, नहीं, ऑलरेडी हमने रिकॉर्ड कर दिए हैं। तो इसके अंदर वीडियो सॉल्यूशन के साथ 50 मॉडल पेपर की सीरीज है। द्रोण स्कूल का ऐप डाउनलोड करो और इस सीरीज में जरूर से एनरोल करो। चलो बेटा, मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अलविदा, धन्यवाद।